अस्ट्रेलिया के मेलबर्न में कंगारूओं और पाकिस्तान की टीम दूसरा टेस्ट मैच खेल रही है दुनिया के सबसे बड़े मैदानों में से एक मेलबर्न में खेल से जादा भारत के सीमित ओबरों के कप्तान महेंदर सिंग धोनी के नाम ने ध्यान खीचा धोनी मैदान में मौजूद नहीं थे मगर धोनी के फैंस की संख्या सीमित नहीं है धोनी के फैंस बड़ी संख्या में सीमा पार पाकिस्तान भी मौजूद है यहीं वज़े है कि एक पाकिस्तान टीम का समर्थक पाक वन डे जर्सी पर धोनी का नाम और नमबर पहने मैदान में आ गया इस फैन के धोनी के नाम वाली पाकिस्तान की जर्सी ने लोगों का ध्यान अपनी और खूब आकर शिक्तिया जल्दी ये तस्वीर सोशल मीडिया पर वाइरल हो गई ये तस्वीर सबूत है कि क्रिकेट सरहदों को नहीं मानता इस बात में कोई शक की गुंजाईश ही नहीं कि क्रिकेट की दिवान की भारत और पाकिस्तान में सिर चड़कर बोलती है पाकिस्तान के पूर्व राष्टपती परवेज मुशर्व भी धोनी के मुरीद है इस तस्वीर के वाइरल होने के बाद लोग कई तरह की प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं कई पाकिस्तानी फैंस कहते हैं कि वो भारती टीम का मैच सिर्फ धोनी के लिए देखते हैं कई लोग धोनी को गेम चेंजर मानते हैं गौर्दलब है कि धोनी देश ही नहीं दुनिया के सबसे सफल और आकरशक क्रिकेटरों में शुमार है हाला कि हाली में भारत और पाकिस्तान में पड़ोसी मुल्क के क्रिकेट फैंस को हिरासत में लेने की खबरे सामने आई थी हाली में असम में एक पाकिस्तानी क्रिकेटर शाहिद अफ्रीदी की जर्सी पहनने वाले रिपॉन चौधरी नाम के फैं को गिरफतार किया गया था इस पर पाकिस्तानी और राउंडर ने कहा था कि भारत को ऐसी कारेवाई पर शर्मानी चाहिए इसके अलावा पाकिस्तान में भी विराट कोली के एक फैन पर कानूनी कारेवाई की थी कोली के फैन को दस साल की सजा सुनाई गई थी एनमेफ न्यूस की रिपोर्ट